पूछते हैं हमसे कि मैं क्या हूँ तुम्हारे लिए, तो मैंने उनसे कहा, जैसा कि अभी हमारे कुछ दोस्त भी बता रहे थे, रोज़ सुबह आँख खुलते ही जिसकी याद सबसे पहले आए वो याद हो तुम, जिसकी आवाज़ सुनकर सुकून मिलता है वो सुकून हो तुम, जिससे झगड़ा करने के बाद भी उससे मेरा प्यार कम न हो वो प्यार हो तुम, जिससे बात किए बिना एक पल भी न रह पाए वो चैनो सुकून हो तुम, जिसकी बातें सोचकर चेहरे पर स्माइल आए वो प्यारी सी मुस्कान हो तुम। पूरी दुनिया की खुशी में एक इंसान की खुशी मुझे उदास कर जाए वो इंसान हो तुम। दोस्तों, कुछ लड़कों के बारे में कहना चाहता हूँ। जो लड़के फैमिली से स्ट्रांग नहीं होते उनकी क्या स्थिति होती है, तो सुनिएगा ज़रूर। बॉयज़ लाइफ not easy. अक्सर हर लड़के की लाइफ में होते हैं ये सवाल, प्यार, परिवार या रोजगार, भला कैसे चलेगा हमारा घर बार। कर तो लेते हैं ये मोहब्बत का इजहार, पर वक्त के साथ महंगा पड़ता है इनको प्यार। कमाने को पैसा घर से दूर जाते हैं, क्या ये इनके सपने, क्या थी इनकी ख्वाहिशें, सब भूल जाते हैं। ज़िंदगी की राहों में अक्सर ये खुद को अकेला पाते हैं, फिर भी ना जाने क्यों लड़के मुस्कुराते हैं। हंसाते हैं ये सबको गले लगाते हैं, हंसाते हैं सबको गले लगाते हैं, पर आए कभी जो आंसू तो ये इन्हें पी जाते हैं। देखकर कमाई सब इनको, देखकर कमाई सब इनको रिश्ते बनाते हैं, Agar Hogi Khali Jeb तो लोग इन्हें छोड़कर चले जाते हैं। फिर भी ना जाने क्यों लड़के मुस्कुराते हैं। छुपे छुपे से रहते हैं सरेआम नहीं होते, छुपे छुपे से रहते हैं सरेआम नहीं होते, कुछ रिश्ते सिर्फ एहसास होते हैं उनके नाम नहीं होते। इश्क के नशे में बेकाबू ना होना, इश्क के नशे में बेकाबू ना होना, बाबा बन जाना पर बाबू ना होना। मिजाज अपना कुछ ऐसा बना लिया हमने, मिजाज अपना कुछ ऐसा बना लिया हमने, किसी ने कुछ भी कहा बस मुस्कुरा दिया हमने। छोटी सी स्टोरी या उसको कहानी भी कह सकते हैं। किसी गांव में एक ताले वाले की दुकान थी। ताले वाला रोजाना अनेक चाबियां बनाया करता था। ताले वाले की दुकान के पास एक हथौड़ा भी था। वो हथौड़ा रोज देखा करता था कि चाबी इतने मजबूत ताले को कितनी आसानी से खोल देती है। एक दिन हथौड़े ने चाबी से पूछा, मैं तुमसे इतना शक्तिशाली हूँ, मेरे अंदर लोहा भी तुमसे ज़्यादा है और आकार में भी मैं तुमसे बड़ा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे ताला तोड़ने में बहुत समय लगता है। और तुम इतनी छोटी सी हो और इतनी आसानी से मजबूत ताला कैसे खोल देती हो? चाबी ने मुस्कुराकर ताले से कहा, तुम ऊपर से प्रहार करते हो, उसे तोड़ने की कोशिश करते हो। मैं उसके अंतर मन में जाकर उसको छूती हूँ और घूमकर उससे निवेदन करती हूँ और ताला खुल जाता है। वाह, कितनी गूढ़ बात कही चाबी ने कि मैं ताले के अंतर्मन को छूती हूँ और वो खुल जाता है। दोस्तों, आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो, कितनी भी आपके पास ताकत क्यों ना हो, लेकिन जब तक आप लोगों के दिलों में नहीं उतरेंगे, उनके अंतर्मन को नहीं छुएंगे, तब तक आपकी कोई इज्जत नहीं करेगा। Thank you, thank you very much.